हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं chemical kinetics. Now chemical kinetics की जब बात करते हैं तो आपके दिमाग में डायरेक्टली आता है कि स्पीड ऑफ रिएक्शंस हम स्टडी करेंगे कि कौन सा रिएक्शन कितना फास्ट है, कौन सा रिएक्शन स्लो है, कैसे हमें उसको स्टडी करना है कि what is the speed of a particular reaction. पर क्या कभी हमने सोचा है कि chemical kinetics की इंपॉर्टेंस क्या है, कि आप क्यों पढ़ते हैं chemical kinetics, कि apart from getting good marks in your exams chemical kinetics का एवरीडे लाइफ में क्या रोल है। ठीक है, तो देखिए आप अपने आसपास किसी भी चीज़ को देखिए, कुछ ना कुछ रिएक्शन हो रहा है, हमारी बॉडी में रिएक्शंस हो रहे हैं। ठीक है, इवन हम जो बूढ़े हो रहे हैं, ageing it is also reaction. तो ये रिएक्शन कितना स्लो है या कितना फास्ट है, अगर आपको इसकी जानकारी हो कि कौन से रिएक्शंस एजिंग को प्रमोट करते हैं, कौन से रिएक्शन स्लो करते हैं, तो आप उनको थोड़ा अफेक्ट करने वाले पैरामीटर्स ढूंढ सकते हो कि कौन से पैरामीटर्स को चेंज करके हम एजिंग को स्लो डाउन कर सकें। ओके, तो chemical kinetics की डे टू डे लाइफ में इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है। फर्स्ट एग्जांपल आपको देता हूं मैं। देखिए, ग्रीन हाउस गैसेस के बारे में आपने सुना है जो ग्लोबल वार्मिंग में कंट्रीब्यूट करती हैं। तो ग्रीन हाउस गैसेस में एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट मीथेन गैस भी है। अब मीथेन गैस एटमॉस्फेयर में कैसे आती है? तो जो ह्यूमन बाई प्रोडक्ट्स हैं या जो भी आपके बाई प्रोडक्ट्स होते हैं लिविंग बींग्स के, उनसे जो कार्बोहाइड्रेट्स प्रेजेंट हो गए उनमें, वो एनारोबिक कंडीशंस में डिकम्पोज करके मीथेन गैस रिलीज करते हैं। एनारोबिक कंडीशन मतलब जहां पर एयर नहीं है। ठीक है, जैसे कि आप आपने गांव में सुना होगा कि गोबर गैस प्लांट होता है, तो उसमें क्या करते हैं, सारे गोबर को आप एक गड्ढे में डाल के उसको कवर कर देते हैं। तो वहां पर एयर की एब्सेंस में जो रिएक्शन होता है उसको बोलते हैं एनारोबिक रिएक्शंस, एनारोबिक कंडीशन। तो बैक्टीरिया उसको डिकम्पोज करेंगे मीथेन में। अब मीथेन जब ये आपके ट्रोपोस्फेयर में, एटमॉस्फेयर में जाती है, तो वहां पर जो हाइड्रोक्साइल रेडिकल्स हैं, OH रेडिकल, ये इस मीथेन को डिकम्पोज करते हैं। तो अगर साइंटिस्ट इस चीज़ को स्टडी करना चाहते हैं कि मीथेन कितने फास्ट जनरेट हो रही है और कितने फास्ट डिप्लीट हो रही है, मतलब कितने फास्ट वो कंज्यूम हो रही है, तो उसके लिए उनको काइनेटिक्स को यूज़ करना पड़ेगा। तो इससे आप बता सकते हैं कि मीथेन की जनरेशन का रेट ये है और इसकी कंजम्पशन का रेट इतना है, तो ग्रीन हाउस पे उसका क्या इफेक्ट पड़ेगा। तो ये उसका एनवायरमेंटल इफेक्ट हो गया। सेकेंडली, अगर आप फार्मास्यूटिकल कंपनीज की बात करते हैं तो they use kinetic studies to maximise the formation of a desired product and minimise competing side reaction. कि जब आप कोई रिएक्शन करना चाह रहे हैं, सपोज ए इससे आप बी बनाना चाह रहे हैं पर साथ में सी भी बन जा रहा है, तो सी क्या है, एक साइड रिएक्शन है। तो कंपनी चाहती है कि सिर्फ बी ही बनना चाहिए, तो वो आपको तभी पता लगेगा कि अगर आप इस रिएक्शन की काइनेटिक्स को समझते हैं कि कौन से फैक्टर सी बना रहे हैं कौन से फैक्टर बी बना रहे हैं, तो किन फैक्टर्स को बढ़ाया जाए या किसको कम किया जाए ताकि सी ना बने और सिर्फ बी की ही फॉर्मेशन हो। तो ये फार्मास्यूटिकल के स्टैंड पॉइंट ऑफ से भी इंपॉर्टेंट है। सेकेंडली, जब कोई दवाई आप लेते हैं, किसी भी क्रिटिकल सिचुएशन में मरीज़ को कोई दवाई दी जानी है और हम चाहते हैं कि वो एकदम से इफेक्ट करे, तो अगर उसका रेट ऑफ रिएक्शन बहुत स्लो होगा, ठीक है, कि आपकी जो दवाई है वो ड्रग काम करना बहुत देर से स्टार्ट करता है, तो वो किसी काम का नहीं है, पेशेंट मर सकता है। तो उसका रेट ऑफ रिएक्शन क्या है कि कितनी जल्दी वो इफेक्टिव होता है, तो ये भी फार्मास्यूटिकल्स को स्टडी करना पड़ता है, तो यहाँ भी काइनेटिक्स की ज़रूरत है। थर्ड, अगर हम देखें कि डिफरेंट डिफरेंट रिएक्शंस को हम कैटलिस्ट यूज़ करके स्पीड अप कर सकते हैं या नेगेटिव कैटलिस्ट यूज़ करके स्लो डाउन भी कर सकते हैं। तो कैटलिस्ट कैसे स्पीड को बढ़ाते हैं या कम करते हैं ये भी आपको काइनेटिक्स में ही पता लगेगा। नेक्स्ट इज, अब आप मार्केट में गए, आपने कुछ खाने का सामान लिया, कोई पैक्ड फूड आइटम्स, ओके, तो हर पैक्ड फूड आइटम की एक शेल्फ लाइफ होती है कि आपको एक बार आपने पैकेट खोल दिया तो इतने दिनों के अंदर आपको ये जूस कंज्यूम करना है या ये पर्टिकुलर आइटम कंज्यूम करनी है। तो वो शेल्फ लाइफ कौन डिसाइड करता है कि उसके अंदर जो प्रिजर्वेटिव डाल रखे हैं, प्रिजर्वेटिव क्या करते हैं, देखिए कोई भी अगर आप फ्रूट नॉर्मल बाजार से जाके लेंगे फ्रेश फ्रूट, तो वो कुछ दिनों के अंदर सड़ने लग जाता है, क्योंकि उसमें जो रिएक्शंस हैं राइपनिंग वाले वो तो लगातार हो रही है, तो एक लिमिट के बाद राइपनिंग के बाद क्या हो जाएगा, वो सड़ने लग जाएगा, ओवर राइप हो जाएंगे, ठीक है। तो उन रिएक्शंस को स्लो डाउन करने के लिए हम कुछ केमिकल्स डालते हैं जिससे आप उसी फ्रूट को ज़्यादा दिन रख सकते हैं उसी पर्टिकुलर कंडीशन में, ठीक है। तो उसकी शेल्फ लाइफ बढ़ गई, तो उसके लिए आपको chemical kinetics पता होनी चाहिए। फिर लिविंग ऑर्गेनिजम्स में एंजाइम्स का क्या रोल है, कौन से एंजाइम रिएक्शन को स्पीड अप कर रहे हैं, स्लो डाउन कर रहे हैं, और किस टेम्परेचर पे ये एंजाइम ज़्यादा एक्टिव होते हैं। अगर आप घर में दही जमाते हैं तो आपने देखा होगा कि एक पर्टिकुलर टेम्परेचर उसको चाहिए अच्छा जमने के लिए, ठीक है। अब देखिए, जब हम काइनेटिक्स की बात करते हैं कि रिएक्शन की स्पीड, तो रिएक्शन की स्पीड का उनकी स्टॉक्योमेट्री से या कैसे वो दिखते हैं इससे कोई रिलेशन नहीं है। अब आपने पढ़ा है कि two H two plus O two gives you two H two O, ये एक रिएक्शन आपने पढ़ा है कि होता है, इससे वाटर बनेगा, ओके। मतलब कि हाइड्रोजन की ऑक्सीजन के साथ कंबाइन करने की टेंडेंसी तो है, पर आपके आसपास जो भी कमरे में एयर है उसमें हाइड्रोजन गैस भी है, ऑक्सीजन गैस भी है, पर कभी भी आपके सिर पे पानी की बूंदें टपकती हैं? ऐसा कभी नहीं होता। तो इसका मतलब है कि थर्मोडायनेमिकली तो ये रिएक्शन होना चाहिए, पर हो सकता है कि ये रिएक्शन इतना स्लो हो कि इसको होने में सालों लग जाए। तो थर्मोडायनेमिक्स आपको बताता है कि रिएक्शन के होने के चांसेस हैं या नहीं, पर काइनेटिक्स आपको बताएगी कि ये रिएक्शन कितना फास्ट होगा या कितना स्लो होगा। तो ये बहुत स्लो है।
Okay, H two plus C L two ये भी रिएक्ट करके एच सी एल बनाना चाहिए, बट रिएक्शन स्लो है। But H two plus F two gives you two H F, ये एक फास्ट रिएक्शन है। N two plus three H two gives you ammonia. अब अमोनिया की world wide production 20 million tons है एक साल में। तो अगर आप सीधा एन टू और एच टू को मिक्स कर दोगे और आप सोचोगे कि अमोनिया बन जाएगा, तो ऐसा नहीं होगा, क्योंकि ये रिएक्ट करना तो चाहते हैं पर नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे इनकी, इनका जो रेट ऑफ रिएक्शन है वो बहुत स्लो है। अगर आप टेम्परेचर को बढ़ाएंगे, प्रेशर को चेंज करेंगे, कुछ कैटलिस्ट डालेंगे, तब जाके इसका रेट ऑफ रिएक्शन काफ़ी बढ़ेगा, फास्ट होगा, तभी जाके आपकी अमोनिया की प्रोडक्शन कमर्शियली वायबल होगी। वैसे ही ग्रेफाइट का डायमंड में कन्वर्जन भी एक रिएक्शन है, बट ये इतना स्लो होता है कि इसको होने में सालों लग जाते हैं, ठीक है। बट इस रिएक्शन को आप डिफरेंट डिफरेंट टेम्परेचर प्रेशर की कंडीशन, एक्सट्रीम टेम्परेचर और एक्सट्रीम प्रेशर अप्लाई करके फास्ट कर सकते हैं। तो I hope आपको क्लियर हो गया कि chemical kinetics का ओवरऑल इंपैक्ट हमारी डे टू डे लाइफ में कितना है। अब देखिए, तो इस चैप्टर में हम पढ़ने क्या वाले हैं। इस चैप्टर में बेसिकली हम उन रिएक्शंस को स्टडी करेंगे जो एक मॉडरेट स्पीड से चलते हैं। कि आपके रिएक्शंस कितनी स्पीड से हो सकते हैं। एक होगा आपके पास वेरी फास्ट रिएक्शन, एक होगा आपके पास मॉडरेट स्पीड वाला, और एक होगा आपके पास वेरी स्लो। तो वेरी फास्ट रिएक्शंस का जैसे आयनिक रिएक्शंस होते हैं, एसिड बेस रिएक्शंस हो गए, ये बहुत फास्ट होते हैं, तो इनको हम एनालाइज नहीं करेंगे, ठीक है। इस चैप्टर में ऐसा नहीं है कि काइनेटिक्स इनको एनालाइज नहीं कर सकता, उसके लिए फ्लैश फोटोलिसिस जैसी अलग-अलग टेक्निक्स हैं, बट हमारा इस चैप्टर में इनको स्टडी करने का कोई इंटेंशन नहीं है। सेकंड, मॉडरेट, यस, कि एक रिएक्शन एक मॉडरेट टाइम में हो रहा है, कि मान लीजिए कुछ मिनट्स में हो रहा है, कुछ घंटों में हो जा रहा है, तो उसको हम स्टडी करने में इंटरेस्टेड हैं। बट अगर बहुत ही स्लो कोई रिएक्शन है, रस्टिंग ऑफ आयरन है, तो क्या आपके सामने एक आयरन का पीस लेके उसको पानी में डाल के आप बैठे रहेंगे कि देखते हैं कितनी देर में रस्टिंग स्टार्ट होती है? नहीं कर सकते ना उसको ऑब्जर्व। तो वेरी स्लो रिएक्शंस को भी हम ऑब्जर्व नहीं करेंगे। अब देखिए रेट ऑफ रिएक्शन क्या होता है, speed of reaction. Speed of reaction को आप नॉर्मल स्पीड से डिफाइन कर सकते हो। अगर आप फिजिक्स में स्पीड पढ़ते हो तो स्पीड को हम क्या लिखते हैं, distance covered divided by time, कि कितना डिस्टेंस आपने कितने टाइम में कवर किया। या इसको आप ये भी बोल सकते हो कि चेंज इन लोकेशन, कि आपकी लोकेशन कितना चेंज हुआ है एक पर्टिकुलर टाइम में। आप पहले ए पॉइंट पे थे, थोड़ी देर बाद आप बी पॉइंट पे चले गए, कितना टाइम लगा, टी टाइम। तो change in location divide by time. तो वैसे ही रेट या स्पीड ऑफ रिएक्शन को भी कैसे डिफाइन किया जाता है, चेंज से, कि कोई चीज़ चेंज हो रही है, वो कितना फास्ट चेंज हो रहा है, तो वो जो होगा that will be change in the Concentration divided by time taken. कि मान लीजिए आपने 100 पार्टिकल्स लिए थे स्टार्टिंग में और आफ्टर 20 मिनट्स ये कितने रह गए, 60 रह गए, तो कितना चेंज आया, 40 का चेंज आया। कितने मिनट में, 20 मिनट्स में। तो कंसंट्रेशन कितनी फास्ट चेंज हो रही है, आपका रिएक्टेंट कितनी जल्दी कंज्यूम होके प्रोडक्ट में जा रहा है। तो आप रिएक्टेंट का डिक्रीज इन कंसंट्रेशन स्टडी कर सकते हो या प्रोडक्ट कितनी फास्ट बन रहा है ये भी स्टडी कर सकते हो। ओके, जैसे A gives you B, A आपने इनिशियली लिया 100, बी था 0, थोड़ी देर के बाद ये T is equal to 0 पे आफ्टर टाइम टी, ए रह गया 60 और बी बन गया 40। तो आप ये भी मेजर कर सकते हो कि ए किस स्पीड से कम हो रहा है, वो भी आपको स्पीड ऑफ रिएक्शन बता देगा, या प्रोडक्ट बी किस स्पीड से बढ़ रहा है वो भी आपको स्पीड ऑफ रिएक्शन बता देगा। तो हम क्या स्टडी करते हैं, change in concentration upon time. Okay, so rate को हम लिखेंगे delta X by delta T, या इसको कभी-कभी आप D X by D T भी लिखते हो। तो इन दोनों में क्या डिफरेंस है, देखिए delta X by delta T आपको देता है एवरेज रेट और D X by D T देता है आपको इंस्टेंटेनियस रेट। देखिए रेट एवरेज और इंस्टेंटेनियस में क्या डिफरेंस, मेनली एवरेज रेट का मतलब है एक पीरियड ऑफ टाइम में, ठीक है, it requires a period of time कि ठीक है 5 मिनट में अब रेट आपका बराबर तो नहीं रहेगा, जब रिएक्शन स्टार्ट हुआ तो हो सकता है कि ज़्यादा फास्ट था, धीरे धीरे स्लो होता गया, ठीक है, तो स्पीड आपकी लगातार चेंज होती गई, बट आप एवरेज उसकी निकाल रहे हो कि जैसे गाड़ी आपकी चल रही है तो अभी 100 की स्पीड पे अभी आपने ब्रेक लगा दी वो 60 पे आ गई, फिर 70, फिर 80, फिर कम हो गई। तो बट आप एवरेज स्पीड निकालोगे total distance upon total time, तो वो क्या आएगा, आपको एक फिक्स वैल्यू देगा, बट उस एवरेज स्पीड से तो आप नहीं चले ना थ्रू आउट, आपकी स्पीड तो चेंज होती रही। तो एवरेज रेट एक पूरे टाइम पीरियड का एवरेज देता है आपको। इंस्टेंटेनियस क्या आता है, एट अ पर्टिकुलर मोमेंट, कि एक पर्टिकुलर मोमेंट पे आपकी स्पीड क्या है। अभी आपको पूछा जाए कि इंस्टेंटेनियस स्पीड क्या है आपकी गाड़ी की, तो आप डायरेक्टली स्पीडोमीटर देखोगे और बोलोगे यस 80 है, ठीक है, एक सेकंड के बाद हो सकता है वो 70 हो जाए, आपने ब्रेक अप्लाई कर दी। तो हर इंस्टेंट पे वैल्यू कितनी है, that is called instantaneous rate, ठीक है। तो हम ये बोल सकते हैं कि limit delta T approaches to 0 delta X upon delta T को ही क्या लिखते हैं हम, D X by D T, के delta X upon delta T में जब टाइम इंटरवल आपका 0 को अप्रोच करता है तो इसी को D X by D T लिख देते हैं हम, इंस्टेंटेनियस रेट ऑफ रिएक्शन।
अब इस ग्राफ से आपको ज़्यादा क्लैरिटी आएगी कि क्या एग्जैक्ट डिफरेंस है इंस्टेंटेनियस और एवरेज में। देखिए यहाँ पर रिएक्शन है NO2 plus CO gives you NO plus CO2, okay. तो अब यहाँ पर ये जो ग्राफ है देखिए जीरो से स्टार्ट होके बढ़ रही है कंसंट्रेशन, किसकी? NO की, मतलब हम प्रोडक्ट की कंसंट्रेशन को स्टडी कर रहे हैं। आप रिएक्टेंट को भी कर सकते हैं, अगर आपके पास रिएक्टेंट होगा तो आप देखिए यहाँ पर ये कंसंट्रेशन है, ये वर्सेस टाइम। तो रिएक्टेंट आपने स्टार्टिंग में कुछ अमाउंट लिया होगा, वो टाइम के साथ धीरे धीरे डिक्रीज करेगा। प्रोडक्ट जीरो है, जीरो से इंक्रीज करेगा। तो किसी भी एक को आप स्टडी कर सकते हैं, चाहे आप रिएक्टेंट को स्टडी करें या प्रोडक्ट को स्टडी करें। तो इस ग्राफ में हम प्रोडक्ट को स्टडी कर रहे हैं। तो देखिए एक्स एक्सिस में आपके पास टाइम है, तो अब अगर आप देखें 50 सेकंड से लेके 150 सेकंड्स के बीच में इंटरवल कितना है, 100 सेकंड्स का। तो इस 100 सेकंड्स के इंटरवल में कंसंट्रेशन का चेंज कितना आया, देखिए 50 सेकंड्स पे कंसंट्रेशन थी इसकी 0.0160 और 150 सेकंड्स पे बढ़ के एक हो गई 0.0288, ठीक है। तो चेंज कितना है कंसंट्रेशन में, final minus initial value upon delta T, 150 minus 50, तो ये आ जाएगा आपके पास एवरेज रेट, ठीक है। तो एवरेज रेट निकाल दिया हमने। अब देखिए रेट के यूनिट्स क्या होते हैं, जब भी आप रेट लिखोगे तो ये आएगा delta X upon delta T, change in concentration, और यूनिट्स होंगे इसके, कंसंट्रेशन के यूनिट्स क्या होते हैं, मोल पर लीटर, और टाइम के यूनिट्स क्या होते हैं, पर टाइम, ठीक है, क्योंकि टाइम नीचे है। तो रेट ऑफ रिएक्शन का यूनिट हमेशा मोल पर लीटर पर टाइम होगा, हमेशा, ठीक है, विदाउट एनी एक्सेप्शन। हाँ, ये हो सकता है कि आप अगर कंसंट्रेशन की जगह गैसेस कोई स्पीशीज है उसको प्रेशर में मेजर कर रहे हैं तो कंसंट्रेशन की जगह आप प्रेशर भी यूज कर सकते हो। तो मोल पर लीटर पर टाइम की जगह आप क्या लिख सकते हो, प्रेशर के यूनिट्स, जैसे कि एटीएम पर टाइम। पर एटीएम भी, एटमॉस्फेयर भी एक तरह से कंसंट्रेशन को ही रिप्रेजेंट कर रहा है, क्योंकि ज़्यादा कंसंट्रेशन होगी तो ज़्यादा प्रेशर होगा। तो आप चाहे कंसंट्रेशन यूज़ करें या गैसेस के लिए आप उनका प्रेशर के यूनिट्स यूज़ कर लें। तो एवरेज रेट आपको समझ आ गया। एवरेज रेट के लिए करना क्या है, इसके लिए आपको दो पॉइंट्स आइडेंटिफाई करना है कि ये आपका फर्स्ट पॉइंट है, ये आपका फाइनल पॉइंट है, इन दोनों के बीच में टाइम डिफरेंस और कंसंट्रेशन डिफरेंस। तो ये आ गया आपके पास डेल्टा एक्स की वैल्यू और ये आ गया आपके पास डेल्टा टी की वैल्यू। तो आप देखें कि अगर हम delta X by delta T करते हैं तो ये आप इसको एक स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर सकते हैं। इस स्ट्रेट लाइन की जो स्लोप है इसी स्लोप को एवरेज रेट कहा जाता है। ठीक है, सेम फिजिक्स का कॉन्सेप्ट है कि आप एवरेज के लिए दो पॉइंट्स को कनेक्ट करोगे स्ट्रेट लाइन से, उस स्ट्रेट लाइन की जो स्लोप होगी वही आपको एवरेज रेट देगी। इंस्टेंटेनियस रेट के लिए क्या करना है, अब देखिए इंस्टेंटेनियस रेट हम कैलकुलेट करना चाह रहे हैं इसी पॉइंट पे। ठीक है, तो यहां पर इंस्टेंटेनियस रेट के लिए उस पॉइंट पे एक हम टेंजेंट ड्रॉ करते हैं। तो ये देखिए, ये जो टेंजेंट यहां पर ड्रॉ किया है, ठीक है, इस टेंजेंट की अगर आप स्लोप निकालते हो तो वो आपको देगा dx by dt। अब इस टेंजेंट की स्लोप देखिए कैसे निकाली है उन्होंने, ये टेंजेंट इस टाइम से लेके इस टाइम के बीच में, ठीक है, तो देखिए यहां पर इस पॉइंट पे कंसंट्रेशन कितनी थी, minus zero point zero two four nine, और फाइनल कितनी होगी, पॉइंट जीरो थ्री टू सिक्स। तो ये चेंज इन कंसंट्रेशन आ गया, ठीक है, dx। और टाइम इंटरवल कितना है इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट के बीच में, देखिए हंड्रेड और टू हंड्रेड, मतलब हंड्रेड का डिफरेंस है। तो इंस्टेंटेनियस रेट के लिए आप उस पॉइंट पे टेंजेंट ड्रॉ करते हैं। वैसे ही अगर आपको इस पॉइंट पे इंस्टेंटेनियस रेट चाहिए तो हम क्या करेंगे, तो आप इस पॉइंट पे एक टेंजेंट ड्रॉ करेंगे, ओके, अब इसकी स्लोप निकाल लेंगे। तो I think that is clear. तो रेट ऑफ रिएक्शन के यूनिट्स हमेशा क्या होंगे, कंसंट्रेशन पर टाइम। अब देखिए next is the measuring the reaction rate, कि रेट ऑफ रिएक्शन को आप मेजर कैसे करते हैं, कि what are the techniques. First thing आप चेक कर सकते हो कि what is the change in concentration of reactants और प्रोडक्ट्स, के एक पर्टिकुलर टाइम में कितना चेंज आया कंसंट्रेशन में, तो वो एक तरीका है और मैक्सिमम प्रॉब्लम्स में हम इसी तरीके को यूज करेंगे कि कंसंट्रेशन का कितना चेंज आ रहा है। दूसरा, आप कलर चेंज को भी यूज कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल रिएक्शन है S two O three two negative aqueous plus two H positive aqueous gives you two sulphur solid plus S O two plus H two O. अब जो आपके पास रिएक्टेंट था वो कलरलेस है, पर प्रोडक्ट में एक स्पीशीज है सल्फर जो कलर्ड है, येलो कलर है उसका, एस ओ टू भी कलरलेस है। तो जैसे जैसे सल्फर बनता जाएगा प्रोडक्ट में येलो कलर आता जाएगा। तो स्टार्टिंग में आप देखेंगे रिएक्शन कलरलेस होगा, धीरे धीरे रिएक्शन में येलो कलर आना स्टार्ट होगा और थोड़ी टाइम के बाद येलो कलर की इंटेंसिटी बढ़ती जाएगी। तो किस स्पीड से कलर की इंटेंसिटी बढ़ रही है उसको अगर आप स्टडी करें तो उससे भी आपको रेट ऑफ रिएक्शन पता लगेगा, क्योंकि जितनी स्पीड से सल्फर बनेगा उतनी ही स्पीड से रिएक्शन में येलो कलर की इंटेंसिटी भी बढ़ेगी। तो इसके लिए जो आप यूज करते हैं that is colorimeter.
ओके, ये इक्विपमेंट है, या colorimetry is the branch that deals with this colour measurement. Okay, colorimetry not calorimetry, calorimetry thermodynamics में आता है। थर्ड इज द टाइट्रेशन। देखिए रिएक्टेंट आपका प्रोडक्ट में H पॉजिटिव आयन दे रहा है और फिर कुछ और प्रोडक्ट बना रहा है। देखिए जितनी स्पीड से ये H पॉजिटिव बनेंगे उसको अगर आपने मेजर कर लिया तो रेट ऑफ रिएक्शन मिल गया। अब ये कितने H पॉजिटिव बने एक पर्टिकुलर टाइम में हमें कैसे लगेगा पता? H पॉजिटिव आपको दिखेंगे नहीं, कलर भी उनका नहीं होता। तो हम क्या करते हैं, हम उसको टाइट्रेशन करेंगे अल्कली से। तो जीरो टाइम पे जब H पॉजिटिव बने ही नहीं थे, आपने टाइट्रेशन की अल्कली के साथ, क्या हुआ? कुछ भी नहीं होगा, क्योंकि अल्कली कंज्यूम ही नहीं होगा, क्योंकि H पॉजिटिव नहीं है। पाँच मिनट के बाद आपने फिर से इस रिएक्शन से 10 एम एल या एक फिक्स अमाउंट निकाला बाहर, उसको अल्कली के साथ टाइट्रेट किया। अब उसमें जितने H पॉजिटिव बने होंगे वो अल्कली के साथ, दैट इज OH नेगेटिव के साथ रिएक्ट करके न्यूट्रलाइज होंगे। तो कितना अल्कली कंज्यूम हुआ है ये आपको बता देगा कि कितना H पॉजिटिव बना था। फिर 15 मिनट के बाद फिर से उतने ही एम एल का सैंपल लें, फिर से अल्कली से टाइट्रेट करें, अब देखें अब कितने H पॉजिटिव हैं टोटल। ठीक है, तो आप प्रोडक्ट को या रिएक्टेंट को दोनों में से किसी एक को भी टाइट्रेट करके भी रेट ऑफ रिएक्शन पता कर सकते हैं। फोर्थ इज वॉल्यूम चेंज। अब देखिए गैसेस अगर कंपोनेंट्स हैं आपके रिएक्शन में तो गैसेस वॉल्यूम ऑक्यूपाई करती हैं, तो जैसे गैसेस के नंबर ऑफ मोल चेंज होंगे उनकी जो वॉल्यूम ऑक्यूपाइड होगी वो भी चेंज होगी। तो गैसेस रिएक्टेंट्स के लिए या गैसेस रिएक्शंस के लिए आप चेंज इन वॉल्यूम को भी ऑब्जर्व कर सकते हो, चेंज इन प्रेशर को ऑब्जर्व कर सकते हो। ऐसे रिएक्शन जहां पर आयंस बन रहे हैं, आयंस की एक पर्टिकुलर कंडक्टिविटी की वैल्यू होती है, तो डिफरेंट डिफरेंट आयन जैसे सी एल नेगेटिव की कंडक्टिविटी कुछ और होगी, ब्रोमाइड की कंडक्टिविटी कुछ और होगी, ओ एच नेगेटिव की कुछ और होगी। तो जब रिएक्शन प्रोडक्ट में आयन जनरेट कर रहा है मान लीजिए, तो प्रोडक्ट जैसे जैसे बढ़ेगा आयंस बढ़ेंगे, कंडक्टिविटी बढ़ेगी, तो कंडक्टिविटी किस स्पीड से बढ़ रही है ये आपको रेट ऑफ रिएक्शन दे देगा। ओके, तो आयनिक रिएक्शन में हम कंडक्टिविटी चेंज को भी स्टडी कर सकते हैं। Then we have a rotation of plane of polarise light. अगर आपने ऑर्गेनिक में अभी स्टीरियो chemistry पढ़ चुके हैं तो आपको पता होगा कि ऑप्टिकली एक्टिव सब्सटेंस होते हैं जो प्लेन ऑफ पोलराइज लाइट को रोटेट कर देते हैं, तो वो रोटेशन कितनी हुई एक पर्टिकुलर टाइम में ये भी आपको रिएक्शन के बारे में इंफॉर्मेशन दे देगा। Okay, so these are the different different methods of measuring the rate of reaction. Okay, और भी ज़्यादा मेथड है but these are sufficient. Next देखिए आपकी जैसे इंफॉर्मेशन के लिए कि अहमद एच जिवेल ये एक बहुत ऑनर्ड साइंटिस्ट हैं जिन्होंने I guess थे जिन्होंने फेमटो Chemistry को डेवलप किया और इनको नोबेल प्राइज भी मिला था chemical kinetics में। तो इन्होंने सॉरी Chemistry में, तो इन्होंने फेमटो Chemistry को डेवलप किया। दैट इज ऐसे रिएक्शन जो ten raise to power minus five second में हो जाते हैं, उनको स्टडी करने वाली ब्रांच। ओके, अब देखिए next is a hypothetical reaction. अगर मान लीजिए कोई भी reaction A gives you B, reactant product में जा रहा है, तब आप रेट को कैसे लिखेंगे? देखिए रेट इज, या चलिए रेट को क्या लिखेंगे हम, हम ये देखते हैं कि ए और बी में बनने का क्या रेट है। ए के आपने 100 पार्टिकल्स लिए, बी इनिशियली 0 था, थोड़ी देर के बाद ए के कितने रह गए, मान लीजिए 80 रह गए। अब बी कितना बनेगा? तो आप बोलोगे 20 बनना चाहिए। क्यों? क्योंकि एक मोल ए का एक ही मोल बी का जनरेट कर रहा है, तो अगर 20 कम हो रहे हैं ए में तो 20 ही यहां पर बनने चाहिए। तो आप ये बोल सकते हो कि rate of disappearance of A, कि ए कितनी जल्दी डिसअपियर हो रहा है, it is equal to rate of appearance of B. उतनी स्पीड से बी बन रहा है क्योंकि दोनों की स्टॉक्यूमेट्री क्या है, वन इज टू वन है। तो rate of disappearance of A को कैसे लिखेंगे, D A by D T, ठीक है, कि change in concentration of A divide by time. तो this is called rate of disappearance of A with a negative sign. Negative sign इसलिए क्योंकि ए की कंसंट्रेशन कम हो रही है, तो फाइनल माइनस इनिशियल करेंगे आप 80 माइनस 100, तो ये माइनस ट्वेंटी आएगा, और minus twenty divide by time negative हो जाएगी। Rate is always a positive quantity, तो उसको पॉजिटिव करने के लिए ये नेगेटिव साइन हम यूज करते हैं, ठीक है। तो जब भी रिएक्टेंट्स के लिए आप लिखेंगे तो वहां नेगेटिव साइन लगाएंगे ताकि रेट आपका हमेशा एक पॉजिटिव क्वांटिटी रहे। अब देखिए rate of appearance of B, B में कंसंट्रेशन में क्या चेंज आया, 0 से 20, तो फाइनल माइनस इनिशियल करेंगे तो 20 माइनस 0 20 डिवाइड बाय टाइम, तो उसके लिए आपको नेगेटिव लिखने की जरूरत नहीं है, तो आ जाएगा D B by D T, ठीक है। तो ये rate of disappearance of A is equal to rate of appearance of B, और यही है रेट ऑफ रिएक्शन के लिए इक्वेशन कि रेट को आप चाहे ए की डिसअपीयरेंस से मेजर करें या बी की डिसअपीयरेंस से। अब इसमें इंटरेस्टिंग पॉइंट यह है क्योंकि दोनों की रेट ऑफ अपीयरेंस डिसअपीयरेंस बराबर हैं, इसलिए देखिए यहाँ पर वन टू थ्री फोर, तो ये कंसंट्रेशन वर्सेस टाइम ग्राफ मैं बना रहा हूँ। अब मान लीजिए आप ए को आपने फोर से स्टार्ट किया, कुछ देर के बाद वो जाके उसकी कंसंट्रेशन टू पहुंच गई इस, इस टाइम के बाद, ठीक है। तो मतलब इतने टाइम में ये फोर से टू पे आ गया, तो ड्रॉप कितना आया इसमें, कितना कंसंट्रेशन ड्रॉप हुआ, टू का। अब क्योंकि बी की स्टॉक्योमेट्री भी वन है, मतलब ए के जितने कम होते हैं बी के उतने ही बनते हैं, तो अगर ए में दो का ड्रॉप आएगा तो बी में भी दो ही बनेंगे, तो बी भी जीरो से लेके कहां तक पहुंचेगा, टू तक ही पहुंचेगा। उसके आगे रिएक्शन ऐसे चलता जाएगा। बट आपको ये देखना है अब दोनों की स्लोप बराबर है, क्योंकि बी में जो गेन आया ये भी टू का आया, ठीक है, तो change in concentration upon time दोनों के लिए बराबर आएगा। बट अगर A gives you to B होता तो हम क्या करते, अगर इनके स्टॉक्योमेट्री कॉफिशिएंट्स डिफरेंट होते हैं तो देखिए इस रिएक्शन में यहां पर आपको दिए गए two N O two gives you two N O plus one O two. अब स्टॉक्योमेट्री डिफरेंट है, मतलब दो मोल एन ओ टू जब कंज्यूम हो जाएंगे तो दो मोल एन ओ बनेगा और एक ही मोल ओ टू बनेगा, ठीक है। तो आप लिख सकते हो कि rate of disappearance of NO2 that is minus dNO2 by dt is equal to the rate of appearance of NO dNO by dt, क्योंकि दोनों के दो दो मोल हैं, मतलब दो दो कॉफिशिएंट इनका सेम है, तो जब इसके दो मोल कम होते हैं इसके दो ही बनते हैं, तो rate of disappearance of NO2 is equal to rate of appearance of NO and O2 का में क्या है, जब इसके NO2 के दो मोल कम हो रहे हैं, O2 का तो एक ही बन रहा है, ठीक है, तो इसमें दो का ड्रॉप आ गया, वहां सिर्फ एक बना, तो मतलब O2 का जो रेट ऑफ अपीयरेंस है वो हाफ है, ठीक है। तो आप लिख सकते हो dO2 by dt, rate of appearance of O2 is half of NO2 या NO, कि जिस स्पीड से NO बनेगा उसकी आधी स्पीड से O2 बनेगा। क्यों, देख लीजिए यहां पर आपने वन लिया, ये जीरो था, ये जीरो था, ये वन माइनस एक्स हुआ, ये एक्स बनेगा, ये एक्स बाय टू बनेगा। तो जब NO x बन रहा है तो ये उसका आधा बन रहा है, ठीक है, तो उसके बनने की स्पीड आधी है, किससे, NO से। तो NO की स्पीड का आधा कर देंगे, NO2 की स्पीड का भी यहाँ आधा हो जाएगा, वन बाय टू, तो ये आएगा। अब ये, अब ये बराबर है ना, अब ये तीनों बराबर हैं, मतलब NO2 by dt और NO by dt दोनों में टू टू यहाँ पर कॉमन है, तो ये तो रेट आपस में बराबर हो गए इनके। और NO2 और O2 को आपको कंपेयर करना हो तो आप लिख सकते हैं minus D N O two by D T is equal to twice of D O two by D T. तो इसको आप ऐसे लिख सकते हैं minus D N O two by D T is equal to two times D O two by D T. तो मतलब rate of disappearance of N O two is twice of rate of appearance of O two. तो उसको लिखिए rate of disappearance of N O two is equal to twice into rate of appearance of O two. अब इसको ग्राफ में हम कैसे देखेंगे? देखिए ग्राफ में आपको बस यहां पर टाइम वर्सेस कंसंट्रेशन दिया गया। NO2 की कंसंट्रेशन कम हो रही है, अब NO की बढ़ रही है और O2 की भी बढ़ रही है। अब देख के पता लग रहा है कि O2 एक पर्टिकुलर टाइम में NO से आधा बनता है। NO जब X बना था तो O2 x by two बना था, इसलिए O2 की स्लोप क्या है, कम है, ठीक है, जबकि NO की स्लोप ज़्यादा है। अब देखिए NO और NO2 दोनों की स्लोप बिल्कुल सिमेट्रिकल है, मतलब जिस स्लोप से NO2 कम हो रहा है उसी स्लोप से NO बढ़ रहा है। तो NO2 के लिए रेट निकालेंगे तो ड्रॉप कितना कंसंट्रेशन देखिए आया, इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट तक 0.0026 का ड्रॉप है। टाइम इंटरवल दिया इन्होंने 110 सेकेंड्स। वैसे ही NO का भी अगर आप यहाँ पर मेजर करते हैं, देखिए ये इन्होंने इस पॉइंट पे मेजर किया, मतलब इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट तक का मतलब, या फिर इन्होंने इस पॉइंट का टेंजेंट लिया है और उसका इंस्टेंटेनियस रेट निकाला है। यहाँ पर इन्होंने इस पॉइंट पे टेंजेंट लेके इसका इंस्टेंटेनियस रेट निकाला है, ठीक है। तो मैं ये आपको बोल रहा हूँ कि अगर इसी टाइम इंटरवल पे 250 सेकेंड्स पे अगर आप NO का देखते हैं, NO2 का और NO का देखते हैं, तो दोनों की स्लोप बराबर आएंगी, जस्ट साइन ऑपोजिट होंगे, क्योंकि इसकी टेंजेंट आपको इस तरह से आएगी, इसकी टेंजेंट अपवर्ड्स है, तो टेंजेंट के जो स्लोप आएंगी इनके साइन डिफरेंट होंगे बट वैल्यू सेम होगी, ठीक है। O2 का कम है क्योंकि O2 exactly half है, तो उसकी जो स्लोप होगी वो एग्जैक्टली हाफ होगी। तो 70 सेकेंड्स में NO में कितना चेंज आया, 0.0006, पर इन्हीं 70 सेकेंड्स में O2 में कितना चेंज आया, 0.0003। तो ये एक्सपेरिमेंटली इन्होंने शो भी किया ग्राफ में, ठीक है। तो I guess that is clear. एक एग्जांपल मैं आपको और दे देता हूँ, N two plus three H two gives you two N H three. तो इसका अगर हमें ग्राफ ड्रॉ करना हो, देखिए 1 2 3 4 5 एंड 6। <clears throat> तो देखिए N2 को हम लेते हैं एक मोल, ठीक है, या चलिए इसको 2 मोल ले लेते हैं, और H2 उसका 3 गुना डाला है क्योंकि एक मोल N2 के साथ 3 मोल H2 है, तो N2 अगर स्टार्टिंग में आपने 2 ले लिए तो H2 का आपको 6 लेना पड़ेगा, तो H2 आपके 6 आ गए, और NH3 starting में 0 था। ओके, अब देखिए जब ये 2 में से x जाएंगे तो 6 में से कितने जाएंगे, 3x, यहाँ कितने बनेंगे 2x। तो ये 2 से कुछ टाइम के बाद कम होता होता ये मान लीजिए इतने टाइम में ये टू से वन पे आ गया इस टाइम इंटरवल में, तो इसी टाइम इंटरवल में सिक्स से कितने कम होने चाहिए, थ्री एक्स, मतलब ये टू से वन मतलब एक का ड्रॉप आया है, अगर ये ड्रॉप आपका एक्स है तो एच टू में कितना ड्रॉप आएगा, थ्री एक्स का। तो एच टू को आपको सिक्स से डिक्रीज करते करते कहाँ पे लाना पड़ेगा, थ्री पे, तो एच टू इतना फास्ट डिक्रीज होगा, ठीक है, उसके बाद ऐसे चलता रहेगा। और एन एच थ्री में उतने ही टाइम में कितना गेन हुआ, टू एक्स का, तो ये जीरो से पहुंचेगा टू पे। तो इस तरह से कर्व आपके आएंगे, तो आपको ये ध्यान में रखना है। तो एच टू में जो ड्रॉप था ये देखिए ये आया थ्री एक्स का, और ये जो गेन था एन एच थ्री में ये टू एक्स का। तो इस तरह से स्लोप भी चेंज होती हैं। तो rate of reaction is always a positive quantity. Next is कोई भी हाइपोथेटिकल रिएक्शन अगर आप लेते हैं A A plus B B gives you C C plus D D, तो you all know that rate को हम क्या लिखते हैं, minus one upon stoichiometric coefficient A into D A by D T is equal to minus one upon B D B by D T is equal to one upon C D C by D T is equal to one upon D D D by D T. तो रिएक्टेंट में नेगेटिव साइन लगाया है क्योंकि रेट को पॉजिटिव रखना है। तो ये है आपकी रेट की इक्वेशन। तो रेट आप चाहे ए के रिस्पेक्ट में मेजर करें या बी के रिस्पेक्ट में या सी के रिस्पेक्ट में या डी के रिस्पेक्ट में। ओके, अब देखिए next is rate of reaction phrase has no meaning if a balanced equation isn't given. For example मान लीजिए कि हमें क्वेश्चन दिया गया है कि rate of reaction is ten raise power minus two molar per second, ठीक है, when N two reacts with H two. Okay, तो एन टू एच टू बन रिएक्ट करेंगे तो क्या बनेगा, अमोनिया बनेगा। तो उन्होंने ये दिखाया कि रेट इतना है जब एन टू एच टू के साथ रिएक्ट करती है, ठीक है, तो कैसे करेगी, तो एक बार हमने लिख लिया N two plus three H two gives you two N H three. Okay, तो अगर ऐसे ये रिएक्शन होता है, क्योंकि हमने नॉर्मली ऐसे पढ़ा है, तो इसके लिए रेट क्या आ जाएगा, रेट को क्या लिखेंगे हम, minus D N two by D T is equal to minus one upon three D H two by D T, ठीक है, ये लिखेंगे is equal to one upon two D N H three by D T. अब अगर रेट इतना दिया गया है और आपको फाइनली पूछा कि find the rate of consumption of H two, ठीक है, rate of consumption of H two, तो रेट ऑफ रिएक्शन आपको दिया है, rate of consumption of H two पूछा है, तो यहाँ से हम इन दोनों को रिलेट कर सकते हैं। तो देखिए D H two by D T या minus D H two by D T is rate of consumption और डिसअपीयरेंस ऑफ एच टू। ये क्या हो जाएगा, थ्री टाइम्स रेट। तो आप बोलते हैं कि rate of disappearance of H two is equal to three times rate of reaction. तो ये कितना आना चाहिए, three into ten raise power minus two molar per second. Okay done. अब इसकी जगह अगर मैं इक्वेशन को ऐसे लिखता हूं कि three N two plus nine H two gives you six N H three, मेरी मर्जी है मैं कैसे भी लिखूं रिएक्शन को, ओके, क्यों अभी भी ये रिएक्शन गलत तो नहीं है ना, मैंने सिर्फ तीन से मल्टीप्लाई कर दिया इसको। तो अब अगर मैं रेट लिखूंगा तो वो क्या आ जाएगा, minus one upon three D N two by D T is equal to minus one upon nine D H two by D T is equal to one upon six D N H three by D T. अब रेट का एच टू के साथ क्या रिलेशन है, minus D H two by D T is nine times rate. तो अब अगर आप लिखोगे तो rate of disappearance of H two कितना आ जाएगा, nine times rate, that is nine into ten raise power minus two molar per second. अब आप बोलोगे कौन सा करेक्ट है, इसी तरह मैं तो दस और स्टॉक्योमेट्री लेके रिएक्शन लिख सकता हूँ। मैं लिख सकता हूँ यहाँ पर five N two plus fifteen H two gives you ten N H three, मैं तो कुछ भी लिख सकता हूँ। तो हर बार रेट ऑफ डिसअपीयरेंस तो चेंज होता रहेगा। तो इसका मतलब कि रेट ऑफ अपीयरेंस और रेट ऑफ डिसअपीयरेंस का मतलब तभी होगा डिफाइन जब आपके पास एक इक्वेशन दी गई है। अगर आपको रिएक्शन ने इक्वेशन दी नहीं है, जस्ट रैंडमली बोल दिया कि चाहे एन टू और एच टू रिएक्ट कर गए, तो ये बताना चाहिए कि किस स्टॉक्योमेट्री में वो रिएक्ट कर गए, ठीक है। तो इसलिए ये लिखा गया बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि rate of reaction phrase has no meaning if a balanced equation isn't given. तो आपको एक बैलेंस्ड इक्वेशन पता होनी चाहिए, अदरवाइज अगर नहीं दिया है तो यू हैव टू राइट के कंसिडरिंग दिस पर्टिकुलर इक्वेशन, तब आपका आंसर वैलिड होगा। तो मुझे स्पेसिफाई करना पड़ेगा कि मेरा जो रेट ऑफ डिसअपीयरेंस का आंसर है ये इस इक्वेशन के अकॉर्डिंग मैंने कैलकुलेट किया है। Okay, so this is a very important point. अब देखिए क्वेश्चन दिया गया फर्स्ट आपको, for the reaction N two plus three H two gives you two N H three, the rate. अब देखिए यहाँ उन्होंने डिफाइन किया है ना रिएक्शन, अब उसके अकॉर्डिंग पूछा है, तो rate D N H three by D T two into ten raise power minus four molar per second है, तो minus D N two by D T कितना है रेट ये पूछ रहे हैं। तो सिंपल है, हम इक्वेशन बेसिक लिखेंगे, तो रेट को कैसे लिखेंगे आप, minus D N two by D T is equal to minus one upon three D H two by D T is equal to one upon two D N S three by D T. अब आपको दिया गया है D N S three by D T और एन टू पूछा गया है, तो इन दोनों को आप कंपेयर कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ से आप लिख सकते हैं कि minus D N two by D T कितना है, one upon two of D N S three by D T, तो मतलब half of two into ten raise power minus four molar per second. तो आपके पास आंसर आ जाएगा ten raise power minus four molar per second. ठीक है, तो ये तो हो गया तरीके से आपने सॉल्व किया। अब इसको देख के ही आप बता सकते हैं कि देखिए rate of appearance of ammonia जितना है, अमोनिया किस स्पीड से बन रहा है, तो नाइट्रोजन किस स्पीड से कम हो रहा है। जब नाइट्रोजन का एक्स कम होगा अमोनिया के तो टू एक्स बनेंगे, मतलब अमोनिया के बनने की स्पीड डबल है नाइट्रोजन के कम होने की स्पीड से। ठीक है, तो अगर नाइट्रोजन की कम होने की स्पीड क्या होनी चाहिए, इसका हाफ, तो डायरेक्टली आप बोलते हो ten raise power minus four molar per second. ठीक है, बट फर्स्ट, फर्स्ट टाइम अगर आप देखें तो आपको सिस्टमेटिकली इसको सॉल्व करना चाहिए, चाहे आपके बोर्ड एग्जाम हो या सब्जेक्टिव एग्जाम हो, बट ऑब्जेक्टिव में आप डायरेक्टली स्टॉक्योमेट्री को समझ के बता सकते हो। अब देखिए next question, rate of formation of S O three in the following reaction. इस रिएक्शन को आई थिंक अब आप लेक्चर अभी देख रहे हो, first read the reaction and मेरे सॉल्व करने से पहले इसको एक बार ट्राई करना। ठीक है, मैं तो अभी डायरेक्टली सॉल्व कर दूंगा, but I ask you to pause the video and solve this reaction by yourself first. Okay, तो देखिए क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो नॉर्मल आप इस रिएक्शन के लिए अगर रेट की इक्वेशन लिखेंगे तो रेट की इक्वेशन आएगी आपके पास minus one upon two D S O two by D T is equal to minus D O two by D T is equal to one upon two D S O three by D T. तो इसके अकॉर्डिंग अगर आप सॉल्व करेंगे, अब देखिए कि rate of disappearance of O two, this is called rate of disappearance of O two. तो इसका देखिए एस ओ थ्री के साथ क्या रिलेशन है, rate of formation of S O three, this is the rate of formation of S O three. तो आप सॉल्व करेंगे कि rate of disappearance of O two, rate of appearance of S O three का हाफ है। तो आप बोलेंगे कि ठीक है, अगर rate of formation of S O three hundred है तो rate of disappearance of O two fifty होना चाहिए। तो अगर आपने ऐसे सॉल्व किया है तो ये गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि आपने यूनिट्स पे ध्यान नहीं दिया, ये ग्राम पर मिनट में दिया गया है।
नॉर्मली हम किस में बात करते हैं? मोल्स में। तो इस रिएक्शन में दो मोल SO2 एक मोल O2 से कंबाइन करके दो मोल SO3 बनाते हैं। तो मतलब जब एक मोल O2 consume होता है तो दो मोल SO3 बनते हैं, ठीक है, ग्राम्स नहीं। तो ये आपको ध्यान रखना है। तो देखिए 100 ग्राम्स पर मिनट, ओके, तो rate of formation of SO3 is equal to 100 gram per minute, और SO3 का मॉलिक्यूलर मास कितना होगा? 80 ग्राम्स पर मोल। तो 100 ग्राम्स पर मिनट का मतलब है 100 बाय 80 मोल पर मिनट। ओके, अब rate of disappearance of O2 क्या है? Half of rate of formation of SO3, मतलब half of 100 by 80 mole per minute. ठीक है, तो कितने मोल पर मिनट आ जाएंगे ये? 50 by 80 mole per minute. But answer भी किसमें पूछा? ग्राम पर मिनट में। ठीक है, तो अगर 50 बाय 80 मोल बन रहे हैं एक मिनट में तो कितने ग्राम होंगे? इसको मल्टीप्लाई करेंगे मॉलिक्यूलर मास ऑफ O2 के साथ 32, तो मतलब 50 by 80 into 32 gram per minute. Okay, तो आप लिख सकते हैं 20 ग्राम पर मिनट आंसर। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आपको ध्यान रखना है कि आपको क्वेश्चन में यूनिट्स कौन से दिए गए हैं। तो ये गलती बच्चे जनरली बहुत बार करते हैं, 95% ऑफ द केसेस में इस क्वेश्चन में बच्चे गलतियां करते हैं। अब नेक्स्ट देखिए factors affecting the rate of reaction, कि स्पीड ऑफ रिएक्शन को कौन-कौन से फैक्टर्स कंट्रोल करते हैं या अफेक्ट करते हैं। फर्स्ट इज कंसंट्रेशन। अगर एक कंटेनर में रिएक्टेंट के 100 मॉलिक्यूल्स होंगे तो 100 मॉलिक्यूल्स के बीच में कोलिजन होंगे, उन कोलिजन की वजह से कुछ कोलिजन इफेक्टिव होंगे जिनसे प्रोडक्ट बनेगा। अब अगर मैं 100 की जगह 200 मॉलिक्यूल्स उसमें रखता हूं तो नंबर ऑफ कोलिजन भी बढ़ जाएंगे, ज़्यादा नंबर ऑफ कोलिजन होंगे तो प्रोडक्ट बनने की स्पीड भी बढ़ेगी। तो higher the concentration faster the rate of reaction. Okay, second is physical state. Physical state का मतलब है आपका सॉलिड है, लिक्विड है या गैस है। अब अगर कोई चीज़ गैसेस फॉर्म में होगी तो गैसेस में मॉलिक्यूल दूर दूर होते हैं, सरफेस एरिया बढ़ जाता है, तो गैसेस जल्दी रिएक्ट करती हैं।
ओके, अगर आपको कहा जाए कि पेट्रोल आपके पास लिक्विड में है और एक उसके वेपर्स अवेलेबल हैं, तो लिक्विड वाला पेट्रोल जल्दी जलेगा या वेपर्स? तो वेपर्स आग जल्दी पकड़ते हैं। अगर आप गाड़ी के पेट्रोल की टंकी में जलती हुई माचिस की तीली को डाल देंगे, ठीक है, भरी हुई टंकी में, तो आग नहीं लगेगी। क्यों? क्योंकि आग लगने के लिए ऑक्सीजन भी चाहिए, ठीक है। लिक्विड पेट्रोल आग नहीं पकड़ता, उसके वेपर्स आग पकड़ते हैं। तो अगर आप जलती हुई तीली को पेट्रोल के अंदर डाल देंगे लिक्विड में, तो वो बुझ जाएगी, कुछ नहीं होगा, क्योंकि जैसे वो अंदर जाएगी अंदर ऑक्सीजन तो नहीं होगा लिक्विड के बीच में, ठीक है। बट अगर उसके वेपर्स होंगे पेट्रोल के तो इमीडिएटली वहाँ पर एक्सप्लोजन होगा। तो फिजिकल स्टेट का मतलब है कि सॉलिड में रिएक्शन थोड़ा स्लो होता है क्योंकि सरफेस एरिया कम है, लिक्विड में थोड़ा फास्ट होता है, गैसेस में ज़्यादा फास्ट होता है। इसको आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पर एक आयरन की कील है, यहाँ पे नील, आयरन नील, इसको क्या किया हमने, ये हीट किया, देखिए गर्म हो रही है यहाँ पे, ठीक है, रेड, आप इस रेड हॉट देख सकते हैं। तो यहाँ पर रेड हॉट का मतलब है कि ये ऑक्सीडेशन इसकी यहाँ पर हो रही है, ओके, बट रिएक्शन कैसा है, बहुत स्लो है, तो ऑक्सीडेशन बहुत स्लो है। बट यहाँ पर हमने क्या लिया, यहाँ पर हमने आयरन वूल लिया है या आयरन पाउडर लिया है, ये बहुत जल्दी ऑक्सीडाइज होता है, ये एकदम से आग पकड़ लेगा। यहाँ पर नहीं होगा, क्यों? क्योंकि आयरन वूल में या पाउडर फॉर्म में सरफेस एरिया बहुत ज़्यादा है, तो रिएक्शन बहुत फास्ट होगा। तो फिजिकल स्टेट का डिफरेंस पड़ता है। ओके, थर्ड इज टेम्परेचर। अब देखिए ज़्यादा टेम्परेचर अगर होगा तो मॉलिक्यूल्स के पास एनर्जी ज़्यादा होगी, एनर्जी ज़्यादा होगी तो वो प्रोडक्ट जल्दी बनाएंगे, क्योंकि ज़्यादा नंबर ऑफ कोलिजन होंगे और ज़्यादा नंबर ऑफ कोलिजन इफेक्टिव होंगे। तो higher the temperature higher is the speed of reaction. और जनरली, जनरली कहा जाता है कि हर 10 डिग्री टेम्परेचर इंक्रीज करने पे rate of reaction almost double हो जाता है, but it is not a general theory कि हमेशा ऐसा नहीं होता। ओके, तो हर 10 डिग्री टेम्परेचर बढ़ाने पे आपका रेट ऑफ रिएक्शन डबल हो सकता है, ठीक है, डबल भी हो सकता है और ट्रिपल भी हो सकता है, बट उसके लिए एक्टिवेशन एनर्जी को हमें स्टडी करना पड़ेगा, ठीक है। तो टेम्परेचर बढ़ाने पे रेट ऑफ रिएक्शन बढ़ता है क्योंकि एनर्जी बढ़ जाती है मॉलिक्यूल्स की। प्रेजेंस और एब्सेंस ऑफ कैटलिस्ट, कैटलिस्ट डालेंगे तो रिएक्शन स्पीड अप होता है, नेगेटिव कैटलिस्ट डालेंगे तो रिएक्शन स्लो डाउन होता है। तो ये क्या करता है कैटलिस्ट, वो हम आगे के लेक्चर्स में देखेंगे। Next is the nature of reactants and products.
देखिए ये दो रिएक्शन देखने में बहुत सिमिलर हैं, two N O plus O two gives you two N O two and two C O plus O two gives you two C O two. दोनों रूम टेम्परेचर पे हो रहे हैं, एक रिएक्शन फास्ट है और एक रिएक्शन स्लो है। इसका मतलब एक से दिखने वाले रिएक्शन भी स्पीड में डिफरेंट हो सकते हैं। क्यों? क्योंकि दोनों की नेचर डिफरेंट है। एनओ का जब O2 से कोलिजन होगा, रिएक्शन होगा, तो एनओ में जो बॉन्ड्स इन्वॉल्व हैं उनकी बॉन्ड स्ट्रेंथ कुछ और है, सीओ में जो बॉन्ड इन्वॉल्व है उनकी बॉन्ड स्ट्रेंथ कुछ और है। ओवरऑल रिएक्शन की जो एक्टिवेशन एनर्जी है, एनर्जी की रिक्वायरमेंट्स हैं, वो दोनों के डिफरेंट हैं। इसलिए जैसे ही आप नेचर ऑफ रिएक्टेंट चेंज कर देंगे या नेचर ऑफ प्रोडक्ट चेंज कर देंगे, रिएक्शन की स्पीड चेंज हो जाएगी। नेक्स्ट इज द रेडिएशन। इसका बेस्ट एग्जांपल है फोटोसिंथेसिस। तो अगर आप सोचेंगे कि रात में फोटोसिंथेसिस होगा, अगर आप बहुत सारे हरे पत्ते लेके आ जाएँ तब भी नहीं होगा, जितना मर्जी रिएक्टेंट हो, क्योंकि रिएक्शन को स्टार्ट करने के लिए सनलाइट की ज़रूरत है। ठीक है, तो बिना रेडिएशन के रिएक्शन स्टार्ट ही नहीं होगा। तो ऐसे रिएक्शन फोटोइलेक्ट्रिक की जो सॉरी फोटोसिंथेसिस जैसे रिएक्शन जो होते हैं, these are dependent on the presence of radiation. और फोटोसिंथेसिस में ब्लू और रेड फोटॉन्स को एब्जॉर्ब करते हैं mainly. Then the pH of medium, कुछ रिएक्शन एसिडिक मीडियम में फास्ट होते हैं, बेसिक में स्लो हो जाएँगे। ठीक है, तो हर रिएक्शन की एक ऑप्टिमम रिक्वायरमेंट होती है कि इसको पीएच की ज़रूरत कैसी है, इसको एसिडिक सॉल्यूशन चाहिए, बेसिक चाहिए या न्यूट्रल चाहिए। तो पीएच भी स्पीड को अफेक्ट करता है। डायलैक्ट्रिक कांस्टेंट, डायलैक्ट्रिक कांस्टेंट देखिए डिफरेंट डिफरेंट सॉल्वेंट्स का डायलैक्ट्रिक कांस्टेंट डिफरेंट होता है, तो डिफरेंट सॉल्वेंट्स में रिएक्शन की स्पीड डिफरेंट होती है। सेम रिएक्शन को आप पानी में करवाएँ और एक बार हेक्सेन में करवाएँ या सी सी एल फोर में करवाएँ तो उनमें स्पीड्स का डिफरेंस आएगा, क्योंकि सॉल्वेंट का डायलैक्ट्रिक कांस्टेंट चेंज हो गया है। एंड नेक्स्ट इज इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड। अगर आपके किसी रिएक्शन में आयंस इन्वॉल्व हैं तो इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड की प्रेजेंस या एब्सेंस भी रिएक्शन को अफेक्ट कर सकती है। Next is the law of mass action. This was given by Guldberg and Waage. तो इन्होंने कहा कि किसी भी रिएक्शन में अब हमें पता है कि कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट बढ़ाने से रिएक्शन फास्ट होता है, ज़्यादा रिएक्टेंट डालोगे तो रिएक्शन फास्ट होगा। तो for a reaction A A plus B B gives you product, हम लिख सकते हैं कि rate of reaction is directly proportional to concentration of A into concentration of B raise to power A की पावर स्मॉल ए, बी की पावर स्मॉल बी। ठीक है, where A is the order with respect to A, B is the order with respect to B, मतलब ये जो स्टॉक्योमेट्रिक कोएफिशिएंट है इनको उसने कहा कि ये पावर में आएंगे इसके, और ए को कहा जाएगा कि ये ए रिएक्टेंट का ऑर्डर है, स्मॉल बी बी रिएक्टेंट का ऑर्डर है, और ए प्लस बी को उसने कहा कि ये होगा ऑर्डर ऑफ रिएक्शन, कि रिएक्शन का टोटल ऑर्डर क्या है। ठीक है, फॉर एग्जांपल अगर हम लिखते हैं two A plus B gives you product, तो उसने कहा कि रेट डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होना चाहिए ए रेज टू पावर टू और बी रेज टू पावर वन। तो ए का ऑर्डर टू है, बी का ऑर्डर वन है, और order of reaction two plus one three होगा। ये लॉ ऑफ मास एक्शन ने कहा। तो इसके अकॉर्डिंग अगर हम देखेंगे तो रेट का कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी आ जाएगा के, तो इस तरह की इक्वेशन आ जाएगी where K is called rate constant और स्पेसिफिक रिएक्शन रेट और वेलोसिटी कांस्टेंट। ओके, तो के की ये नाम आप उसको दे सकते हैं। तो के होता क्या है, अगर हम ए की कंसंट्रेशन को वन कर दें यूनिटी, बी की कंसंट्रेशन को भी यूनिटी कर दें, तो rate is equal to K हो जाएगा। तो के क्या है basically, it is the rate of reaction when unity concentration of reactants are taken, कि जब सारे के सारे रिएक्टेंट्स की कंसंट्रेशन यूनिटी होगी तब जो रेट ऑफ रिएक्शन होता है उसी को रेट कांस्टेंट बोलते हैं। बट ये law of mass action fail हो गया क्योंकि एक्सपेरिमेंटली बहुत सारे रिएक्शंस को ये प्रूव नहीं कर पाया। तो इसमें फॉल्ट क्या था, उसको करेक्ट किया गया रेट लॉ में। रेट लॉ के अकॉर्डिंग रेट कंसंट्रेशन पे डिपेंड करता है। इसी रिएक्शन के लिए अगर हम लिखेंगे तो ये कंसंट्रेशन पे डिपेंड करता है ए और बी पे, पर रेज टू पावर जो है, ये ऑर्डर जो हैं, ये एक्स और वाई होंगे। मतलब एक्स आपका स्मॉल ए के बराबर हो भी सकता है, वाई आपका स्मॉल बी के बराबर हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता। मतलब X and Y may or may not be equal to stoichiometric coefficients. तो ये बात इंपॉर्टेंट थी कि उन्होंने कहा कि लॉ ऑफ मास एक्शन ने कहा कि ये जो पावर्स हैं ये स्टॉक्योमेट्रिक कोफिशिएंट्स ही होंगी, पर रेट लॉ बोलता है कि ये जो पावर्स हैं ये स्टॉक्योमेट्रिक कोफिशिएंट के बराबर हो भी सकती हैं और नहीं भी हो सकती। तो X and Y are always determined experimentally. आप बिना एक्सपेरिमेंट के नहीं बता सकते कि एक्स और वाई की वैल्यू क्या होगी। और एक्स प्लस वाई को लिखा जाएगा ऑर्डर ऑफ reaction. Okay, for example अगर मैं लिखता हूं कि rate is equal to K A into B, तो यहाँ ए के रिस्पेक्ट में ऑर्डर वन है, बी के रिस्पेक्ट में वन है और ऑर्डर ऑफ रिएक्शन टू है। अगर मैं रेट को लिखता हूँ K A raise to power two B raise to power zero point five, तो ऑर्डर ऑफ रिएक्शन कितना है टू पॉइंट फाइव। अगर मैं लिखता हूँ K A raise to power one B raise to power zero, तो ऑर्डर ऑफ रिएक्शन कितना है वन। तो ऑर्डर जीरो भी हो सकता है, वन भी हो सकता है, ठीक है, नेगेटिव भी हो सकता है, पॉजिटिव भी हो सकता है, फ्रैक्शनल भी हो सकता है। तो order of reaction may be positive, negative, zero, integral और फ्रैक्शन, कुछ भी हो सकता है। ऑर्डर आपका ज़ीरो पॉइंट फाइव, वन पॉइंट फाइव, कुछ भी हो सकता है, because this is experimentally determined value. ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है कि रेट लॉ और लॉ ऑफ मास एक्शन में क्या डिफरेंस था। लॉ ऑफ मास एक्शन ने कहा कि जो स्टॉक्योमेट्रिक कोफिशिएंट्स हैं वही उसकी रेज टू पावर ऑर्डर में जाएंगी, पर रेट लॉ के अकॉर्डिंग जो आपके ऑर्डर हैं with respect to each reactant, these are experimentally determined and can not be, इनको रिएक्शन को देख के आप प्रिडिक्ट नहीं कर सकते कि ऑर्डर ऑफ रिएक्शन क्या होगा। अब देखिए, ओके वन सेकेंड, एक में आप के के हमने यूनिट्स नहीं किए। देखिए के के यूनिट्स क्या होते हैं, यूनिट्स ऑफ के, ठीक है। अब के के लिए अगर आपको यूनिट्स लिखने हैं तो हमें पता है कि rate is equal to K into concentration of reactants. तो जो भी कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट है, जैसे यहाँ पर A raise to power one, B raise to power one, तो कंसंट्रेशन ऑफ ए को किस में लिखेंगे, मोल पर लीटर में, बी को भी लिखेंगे मोल पर लीटर में, और वन प्लस वन टोटल पावर कितनी हो जाएगी, टू। तो concentration raise to power N होगा, where N is the order, ठीक है। और रेट के यूनिट्स क्या होते हैं, mole per litre per time is equal to K into concentration के यूनिट्स क्या है, mole per litre raise to power N. तो यहां से अगर आप इसके यूनिट्स कैलकुलेट करेंगे तो के के यूनिट्स कितने आ जाएंगे, concentration that is mole per litre raise to power one minus N per time. Okay, तो अगर जीरो ऑर्डर है, जीरो ऑर्डर के लिए जल्दबाजी में देखिए जीरो ऑर्डर अगर रिएक्शन है तो उसके लिए के के यूनिट्स क्या होंगे, एन को जीरो पुट करेंगे आप तो concentration raised power one, that is mole per litre per time. तो टाइम को मान लीजिए सेकंड ले लेते हैं हम। अगर फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है तो एन वन हो जाएगा, तो वन माइनस वन जीरो, तो concentration raised power zero one, तो ये सिर्फ पर सेकंड बचेगा। सेकंड ऑर्डर रिएक्शन होगा तो ये लीटर पर मोल पर सेकंड हो जाएगा। तो इस तरह से यूनिट्स ऑफ के किस पे डिपेंड कर रहे हैं, एन पे, ऑर्डर पे, ठीक है। तो ये आप फॉर्मूला याद कर सकते हैं कि के के यूनिट्स क्या होंगे। अब देखिए दो पॉइंट्स में हमने समराइज किया है कि rate of reaction at any instant of time depends on the molar concentration of the reactants, कि रेट हमेशा कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट्स पे डिपेंड करता है। कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट्स कम होती जाएंगी तो रेट ऑफ रिएक्शन भी कम होगा, और इसके यूनिट्स हमेशा मोल पर लीटर पर टाइम होते हैं, या अगर आप प्रेशर यूज करेंगे तो एटमॉस्फेयर पर टाइम आप लिख सकते हैं। बट जो रेट कांस्टेंट है के, वो एक रिएक्शन के लिए फिक्स होता है एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पे। जब तक आप रिएक्शन का टेम्परेचर चेंज नहीं करते के चेंज नहीं होगा, चाहे मैं उसमें रिएक्टेंट्स बढ़ा दूं, कम कर दूं, कुछ भी करूं, एक पर्टिकुलर रिएक्शन के लिए रेट कांस्टेंट एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पे फिक्स होता है और उसके यूनिट्स डिपेंड करते हैं ऑर्डर ऑफ रिएक्शन पे। तो ये डिफरेंस है रेट ऑफ रिएक्शन और रेट कांस्टेंट के बीच में। अब देखिए क्वेश्चन नंबर वन यहाँ पे, in the following reaction X A gives you Y B, तो दिया गया log of minus D A by D T is equal to log of D B by D T plus zero point three. तो फाइंड एक्स एंड वाई, कि एक्स और वाई की वैल्यू यहाँ पर क्या होगी। तो क्या कर सकते हैं इसको हम, पहले तो मैं आपको एडवाइस करूंगा कि इसको पॉज करके आप खुद सॉल्व करें एक बार। तो अगर हम रेट की इक्वेशन को लिखते हैं तो rate is equal to minus one upon X D A by D T is equal to one upon Y D B by D T. तो इसको हम minus D A by D T is equal to X upon Y D B by D T लिख सकते हैं। अब अगर हम इसको लॉग लें इस इक्वेशन का फाइनली, तो ये आ जाएगा log of minus D A by D T is equal to, देखिए X upon Y into D B by D T है, तो एक्स अपॉन वाई को वन टर्म लेते हैं हम, तो आ जाएगा log of X upon Y, तो log of A into B क्या होता है, log A plus log B plus log of D B by D T. तो अब इसको आप ओरिजिनल इक्वेशन से कंपेयर करेंगे तो 0.3 किसके बराबर आ रहा है, लॉग एक्स बाय वाई के। तो यहाँ से आप लिख सकते हो कि log x by y is equal to 0.3, that is 3 by 10। Okay, तो x अपॉन वाई की वैल्यू क्या होनी चाहिए कि अगर आपके लॉग ऑफ किसकी लॉग की वैल्यू 0.3 आती है, लॉग 2 की, तो आप लिख सकते हो कि log x upon y basically क्या होना चाहिए, लॉग 2 के बराबर होना चाहिए। ठीक है, तो x आपका 2 आना चाहिए, y आपका 1 आना चाहिए। ये होगा अप्रॉक्सीमेट आंसर। और आप यहाँ से आप इसको एग्जैक्टली कैलकुलेट कर सकते हैं एंटी लॉग लेके। ओके, क्लियर। अब देखिए next is for a given reaction I negative plus O C L negative gives you I O negative plus C L negative in an aqueous medium. The rate of the reaction is given by dIO negative by dt is equal to K I negative OCl negative by OH negative. What is the overall order of the reaction? तो क्या होगा यहाँ पे ओवरऑल ऑर्डर? देखिए रेट आपको एक्सप्रेशन दिया गया है, ठीक है, आईओ नेगेटिव के प्रोडक्ट के अकॉर्डिंग आपको रेट ऑफ रिएक्शन की इक्वेशन दी गई है। अब ऑर्डर के लिए हमेशा आपको पावर्स को ऐड करना होता है, तो आई नेगेटिव की पावर 1 है, OCl नेगेटिव की 1 है, OH नेगेटिव नीचे है तो उसको अगर ऊपर लेके जाएंगे आप तो माइनस वन हो जाएगी, तो ऑर्डर आ जाएगा 1 plus 1 minus 1, that is order is 1। तो ऐसा कभी मत सोचना कि कंसंट्रेशन टर्म्स हमेशा ऐसी ही होती हैं कि rate is equal to K into A होगा, फिर बी होगा, फिर सी होगा, नीचे भी कुछ हो सकता है, डी भी हो सकता है, यहाँ पर ई भी हो सकता है। ऐसी ऐसी टर्म्स भी हो सकती हैं जो रिएक्टेंट में नहीं थी। देखिए OH नेगेटिव ना तो रिएक्टेंट में है ना प्रोडक्ट में, बट ये भी रेट ऑफ रिएक्शन की इक्वेशन में प्रेजेंट है। तो ये ज़रूरी नहीं है कि रेट ऑफ रिएक्शन की जो इक्वेशन होगी उसमें रिएक्टेंट्स ही होंगे या जो रिएक्टेंट और प्रोडक्ट्स है उन्हीं में से कोई एक होगा, एक्स्ट्रा को भी कोई हो सकता है, हो सकता है ये OH नेगेटिव यहाँ पर एज अ कैटलिस्ट काम कर रहा हो। ठीक है, तो rate of reaction overall mechanism पे डिपेंड करता है, और मैकेनिज्म क्या है किसी रिएक्शन का वो उस रिएक्शन को देख के आप नहीं बता सकते। ओके, तो I think this is sufficient for today's lecture. तो नेक्स्ट लेक्चर के लिए आप ये प्रॉब्लम प्रैक्टिस एक बार कर सकते हैं। ठीक है, तो in the next lecture we will start with the solution of this particular problem. Okay, so till then enjoy your concepts and revise the ncert textbooks. Okay, so you see you in the next lecture. Thank you.